Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं hyderabadi ambade ki chutney की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनती है और अच्छी बात यह है कि इस चटनी को आप एक महीने तक भी प्रिजर्व करके रख के खा सकते हैं। तो आप सफ़र में कहीं जा रहे हैं तो ये आइडियल चटनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए मैंने पैन में एक टेबल स्पून oil गरम किया है। इसमें एक टीस्पून Zeera और पाँच छः हरी मिर्ची को थोड़ा सा भून लेना है। साथ में ऐड करेंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ। अब बघार हमारा तैयार है, इसे लेके ग्राइंडर के जार में ऐड कर देंगे। अब मैंने अम्बाड़े की भाजी को तोड़ के धो के छन्नी में रख दिया था, वो हम इसमें ऐड करेंगे। इस चटनी में बिल्कुल पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो चटनी ख़राब होगी। तो जैसे मैंने आपको कहा ये चटनी प्रिजर्व करने के काम आती है, तो इसको छन्नी में रखिए ताकि इसका पानी जो है वो सारा सूख जाए। तो 100 ग्राम के करीब ये अम्बाड़ा है। तो कटे बड़े छोटे होते हैं बंच, इसलिए मैं ग्राम का हिसाब बता रही हूँ। तो ये बड़ा जो एक बड़ा कट्टा मिलता है उसमें का हाफ बंच है ये। तो अब हम इसको भून लेंगे। बस आप देखेंगे कि तीन से चार मिनट में ही ये भाजी जो है थोड़ी सी हो जाएगी और पक जाएगी। हमने इसको बहुत ही अच्छे से पकाना है ताकि इसका जो सारा मॉइस्चर है भाजी का वो निकल जाए। अब देखिए आप, भाजी अच्छे से गल गई है, पत्ते बिल्कुल टूट रहे हैं और पानी भी इसका सारा ड्राई हो गया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो चटनी में जितना आपके हिसाब से नमक लगता है उतना डाल लीजिए। और अब देखिए बिल्कुल अच्छे से भाजी गल गई है। बस सात से आठ मिनट में ही ये भाजी इस तरह से मैश हो जाएगी। तो अब स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हल्का सा ठंडा कर लेंगे क्योंकि गरम-गरम में पीसना नहीं है। तो देखिए अब ये बिल्कुल ठंडी हो गई है भाजी। स्टोव की फ्लेम बंद कर दी थी मैंने और एक पाँच से दस मिनट के बाद में हम इसको लेके ये जो हमने मसाला पीसा था उसी के साथ में हम इसको पीस लेंगे। और जो ग्राइंडर का जार आप यूज़ करें उसमें भी ख्याल रहे कि उसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए, वरना चटनी ख़राब हो सकती है। अब चटनी मैंने पीस ली है तो इसको बघार लेंगे। तो उसी पैन में मैंने टू टीस्पून oil गरम किया है, इसमें हाफ टी स्पून Zeera, क्योंकि मैं ये बिल्कुल थोड़ी सी बना रही हूँ तो ये बिल्कुल जल्दी ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं तो oil अच्छा डालें, यानी ज़्यादा डालें। हंड्रेड ग्राम भाजी के लिए कम से कम फिफ्टी ग्राम oil लगेगा अगर आप प्रिजर्व करने के लिए बना रहे हैं तो। तो बनकर तैयार है बहुत ही मज़ेदार टेस्टी ambade ki chutney. जैसे मैंने कहा ये आप सफ़र में ले जा सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती एक महीने तक और खाने में बहुत ही टेस्टी। गर्मा गर्म चावलों के साथ में घी डाल के आप ये चटनी खा लेंगे तो किसी और सालन की ज़रूरत नहीं होगी, ये इतनी मज़ेदार बनती है। तो टेस्टी ambade ki chutney अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक like कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको ambade ki chutney पसंद आएगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.